पीआर के हुसूल के लिए कोई बिज़नेस यहाँ पर खड़ा करना चाहते हैं तो उस बिज़नेस के लिए कितने फंड चाहिए होंगे और छोटा बिज़नेस आप करना चाहते हैं। हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम बाजीज एंड बाजीज, ਤੁਹਾਡਾ अपना मेज़बान Ali Jannat all the way from Canada. आप कनाडा शिफ्ट होना चाहते हैं या शिफ्ट होने की प्लानिंग कर रहे हैं और यहाँ पर आप चाहते हैं कि आप बिजनेस यहाँ पर करें और ऐसा बिजनेस कि जो सक्सेसफुली रन हो, अच्छी इनकम जनरेट हो और जिसका फेल होने के चांसेस कम हो, रिस्क कम हो, तो ऐसे में कौन सा बिजनेस है इस पर हम बात करेंगे और ख़ास करके वो बिजनेस जो आपको पीआर परमानेंट रेजिडेंसी हासिल करने में हेल्प करे। ये पॉइंट समझना बहुत ही ज़रूरी है। ये आगे चलकर मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि अगर आप पीआर के हुसूल के लिए कोई बिज़नेस यहाँ पर खड़ा करना चाहते हैं तो उस बिज़नेस के लिए कितने फंड चाहिए होंगे और छोटा बिज़नेस आप करना चाहते हैं उसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, ये आपके लिए समझना ज़रूरी होगा। क्योंकि बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि हम convenience store खोलना चाहते हैं, लेट्स से वैंकूवर में खोलना चाहते हैं या कैलगरी में खोलना चाहते हैं, तो आप खोल सकते हैं, लेकिन अगर आप सिटीज़न हैं या आप पीआर होल्डर हैं तो आप कहीं भी खोल सकते हैं। लेकिन अगर आपको पीआर चाहिए, परमानेंट रेजिडेंसी आप यहाँ हासिल करना चाहते हैं बिजनेस के थ्रू, तो आपको रूरल एरियाज़ की तरफ आना होगा, टाउन्स की तरफ आना होगा और यहाँ पर आप convenience store खोल सकते हैं। Convenience store के हवाले से आज की वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए होने जा रही है कि हमारे जो देसी लोग हैं उनका रुझान ज़्यादातर इस बिज़नेस की तरफ है। उसकी वजह क्या यह है? उसकी वजह यह है कि ये सक्सेसफुली रन होता है, आसान है और इसमें रिस्क कम होता है। इसमें इतनी ज़्यादा एजुकेशन लाइक इतना आप पढ़े लिखे नहीं हैं फिर भी आप इसको चला सकते हैं, यानी ईजी है इसको चलाना, रन करना और इससे इनकम भी अच्छी आती है। उसकी वजह यही है कि रोज़मर्रा की जो अशिया इस्तेमाल होती हैं वो आप convenience store से जाकर ख़रीदते हैं। तो ज़रूरी ये है कि आप बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, अगर आप नया खोलना चाहते हैं बिज़नेस, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप जहाँ पर, जिस जगह पर, जिस लोकेशन पर खोल रहे हैं, लेट्स से किसी टाउन में खोल रहे हैं, तो वहाँ की आबादी कितनी है वो सबसे पहले आपके जहन में होनी चाहिए। जो साथ में हाईवेज़ गुजर रही हैं उनके हवाले से भी देखना है कि कितनी ट्रैफिक है। और बेसिकली आप जहाँ जिस टाउन में खोल रहे हैं या जिस सिटी में खोल रहे हैं वहाँ की जो लोकेशन, लोकेलिटी है उस पर भी डिपेंड करता है कि वहाँ पर ज़्यादा लोग अगर फिलिपिनो ज़्यादा रह रहे हैं, चाइनीज़ रह रहे हैं या देसी लोग ज़्यादा रह रहे हैं, तो उस कम्युनिटी को आपने टारगेट करना है। अगर देसी हैं तो ज़ाहिर आपने देसी आइटम्स को ही ज़्यादा रखना होगा ताकि आपकी सेल पे उसका फ़र्क हो। अगर फिलिपिनो है, फिलिपिनो को अगर आप देसी आइटम देंगे ज़ाहिर है आपकी सेल उस तरह से नहीं चल पाएगी। और ज़्यादातर आपने देखना है ज़ाहिर है स्कूल भी होगा और ऑफिस, कुछ लोग ऑफिस के जो बिल्डिंग्स हैं वहाँ पर भी convenience store है। स्मॉल स्टोर्स के हवाले से बात कर रहा हूँ क्योंकि आपका फोकस तो यही है ना कि आप पीआर हासिल करेंगे, परमानेंट रेजिडेंसी हासिल करेंगे और स्मॉल बिजनेस आप स्टार्ट करना चाहते हैं। अगर ज़ाहिर है आपका सवाल ये भी होगा कि जो convenience store और साथ में गैस स्टेशन होते हैं उनका क्या तरीकाकार होता है, वो भी ज़ाहिर है आप लैंड आप पहले लेंगे और उसके बाद आप उसको इस्टेब्लिश कर सकते हैं, चलता हुआ भी ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए। लेट्स से 10 लाख से ऊपर आपको कैनेडियन डॉलर अमाउंट चाहिए गैस स्टेशन और साथ में convenience store खरीदने के लिए। ये जो मॉडल मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप छोटा convenience store खोलेंगे, कहीं भी किसी स्मॉल टाउन में खोल सकते हैं, किसी भी जगह पर आप खोल सकते हैं स्कूल के साथ।
उसके लिए ज़रा इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट आपको नहीं चाहिए, लेकिन आपका पर्पज़ है कि यहाँ पर आप इमिग्रेट हों और आप कहीं भी अगर किसी भी शहर में खोलना चाहते हैं, इसके अलावा अगर आप यहाँ पर आपका पीआर कार्ड है, पीआर होल्डर हैं, आपके पास कैनेडियन पासपोर्ट है, तो आप किसी भी जगह खोल सकते हैं। लेकिन जो आपका कंसर्निंग क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ कि आप पीआर भी लेंगे साथ में बिजनेस भी करेंगे और आपकी इन्वेस्टमेंट भी इतनी ज़्यादा नहीं होगी और उसका नुकसान भी उस तरह से नहीं होगा। बहुत ही कम आपने सुना होगा कि कोई जनरल स्टोर जो है, जो convenience store जो है वो रन नहीं हुआ या फेल हो गया है या बंद हो गया है, बजाय इसके कि जो बाकी जो बिजनेसेस हैं उनके मुकाबले में। तो convenience store इसलिए आसान समझा जाता है, ज़रा इसके लिए आपको इन्वेंटोरी चाहिए होती है। और एक और बड़ी बात कि convenience store पर आपने देखा होगा कि जहाँ पर लॉटो जो टिकट है, लॉटरी जो सिस्टम होता है वो भी इंस्टॉल होता है। मशीन लोग आकर अपने टिकट चेक करते हैं और टिकट लेते हैं। उस पर इतना ज़रा मार्जिन नहीं होता, लेकिन जो मैंने मालूम किया है लोटो वालों से, आपको पच्चीस हज़ार ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जो है वो डिपॉजिट करना होता है, ताकि लोटो के हवाले से जो उसमें पैसे होते हैं और सारी चीज़ें इस तरह से आपने पहले डिपॉजिट करना होता है ताकि वो सिस्टम उनका चलता रहे और अगर कहीं आप स्टोर बंद कर दें छः महीने बाद तो उनको एटलीस्ट पैसे रिकवर हो जाएं। तो लोटो जो टिकट है उससे आपको इतनी ज़ाहिर मार्जिन तो नहीं आएगा, इतना फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन उससे ये फ़ायदा होगा कि आपके पास कस्टमर आएंगे और ये कस्टमर आएगा साथ में लॉटरी का टिकट चेक करेगा और ज़रूर कुछ ना कुछ साथ में ले लेगा, कॉफ़ी लेगा या कुछ ड्रिंक लेगा, तो आपका कस्टमर उस तरह से रोटेट होना शुरू हो जाएंगे। इस तरह से सिगरेट है, जनरल स्टोर से आपको सिगरेट मिलते हैं, सिगरेट भी आपको उस तरह से फ़ायदा नहीं देंगे, मार्जिन नहीं मिलेगा, मिलेगा लेकिन उस तरह से नहीं मिलेगा, लेकिन उससे आपके कस्टमर्स जो हैं वो आना शुरू हो जाएंगे। स्कूल के करीब है तो ज़ाहिर है जो बच्चे हैं उनके ड्रिंक्स के हवाले से, स्नैक्स के हवाले से ये चीज़ें आपने देखनी है कि convenience store में क्या चीज़ आपकी ज़्यादा चल सकती है और ख़ास करके कम्युनिटी के हवाले से। लेट से अगर आप टाउन में convenience store खोलना चाहते हैं तो वहाँ पर जो कम्युनिटी है उसको आपने टारगेट करना है और उनकी जो इंटरेस्ट की चीज़ें हैं वो आपने आइटम्स रखनी हैं। और इसके बाद जो आपका सवाल होगा आइटम्स के हवाले से, इन्वेंटोरी के हवाले से, सिगरेट और बाकी जो खाने पीने की अशिया हैं वो आप रखेंगे तो उसके लिए भी आपको पच्चीस से तीस हज़ार चाहिए होंगे इनिशियली सामान को लाने के लिए, इन्वेंटोरी अपनी फिलअप करने के लिए। तो ऑन एन एवरेज अगर देखा जाए जो नया स्टोर खोलते हैं उसके लिए आपको एक लाख से ऊपर चाहिए होता है, एक लाख से एक लाख पच्चीस, बीस पच्चीस इतना आपके पास रकम होनी चाहिए कैनेडियन डॉलर एक नया स्टोर खोलने के लिए। तो अगर एक convenience store जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश है, चल रहा है, वो आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपने सबसे पहले देखना होगा कि इसकी अर्निंग कितनी है, यानी एनुअल जो इनकम है अगर वो दस लाख से ऊपर है तो वो तकरीबन आपको तीन से चार लाख का मिलेगा या इससे ज़्यादा का भी मिल सकता है, ये एवरेज बता रहा हूँ। और अगर उसकी इनकम पाँच लाख से ऊपर है कैनेडियन डॉलर साल की तो वो ढाई लाख का भी मिल सकता है, तीन का भी मिल सकता है, या अराउंड ये आप एक रफली आप एस्टिमेट इसका लगा सकते हैं, एक अंदाज़ा कर सकते हैं कितने का आपको मिलेगा। इसके मुकाबले में जो नया स्टोर आप खोलेंगे उसके लिए आपके पास एक लाख से ऊपर रकम होनी चाहिए, एक लाख बीस, एक लाख पच्चीस इतनी होनी चाहिए। और डिपेंड करता है कि ज़रा ऑलरेडी अगर आप इसी काम में हैं तो ज़रा उसमें आपको फ़ायदा हो सकता है, आप ज़रा पैसे बचा सकते हैं जो बंदा ऑलरेडी काम कर रहा है और एक नया बंदा जो नया काम शुरू कर रहा है तो उसमें थोड़ा बहुत तो फ़र्क होता है एक्सपीरियंस का। तो बेसिकली आपने इन्वेंटोरी के लिए और बाकी चीज़ों के लिए ये पैसे आपने लगा लिए, चूँकि आपके पास सामान और सारी चीज़ें आ गई और उसके बाद आपने अपने कस्टमर्स को रिटर्न करना है और ज़ाहिर है उसके बाद आप ऑफर्स दे सकते हैं, स्कूल कॉलेजेस अगर साथ में हैं तो उनको भी आप टारगेट कर सकते हैं, कम्युनिटी के ऑफर्स दे सकते हैं। अगर लेट्स से एक टाउन में बूढ़े लोग रह रहे हैं तो उनको क्या चीज़ें ज़्यादा वो इस्तेमाल में लाते हैं या उनको किस तरह से टारगेट किया जा सकता है। ज़ाहिर है ये एक बिज़नेस आइडियाज़ आप उन पर काम कर सकते हैं जिससे आपको फ़ायदा हो सकता है। सिगरेट के हवाले से और लॉटो टिकट के हवाले से मैंने बात कर ली, लेकिन चूँकि स्मॉल टाउन्स हैं वहाँ पर आपने देखना है कि लॉटो टिकट अगर नहीं चलता तो उसको भी आप स्किप कर सकते हैं। इसके अलावा convenience store में फूड के हवाले से भी आजकल काम ज़्यादा हो रहा है, हॉट फूड के हवाले से, लेकिन उसके लिए आपको लाइसेंस चाहिए होता है। अगर आप फूड खुद बना रहे हैं, पैकिंग कर रहे हैं तो ज़रा उसके लिए आपको एक लाइसेंस चाहिए होगा, जो कि एक मामूली सी बात आप ले सकते हैं। और अगर पैकिंग ऑलरेडी फूड आ रहा है उसको सिर्फ आपने सर्व करना तो वो आपके लिए मसला नहीं होगा। तो बेसिकली ये भी एक ट्रेंड चल रहा है कि ज़रा ड्रिंक्स आ रहे हैं, लोग ले रहे हैं, साथ में हॉट फूड भी उन्होंने ऑर्डर कर दिया, वो भी आप साथ में वो उनको रेडीमेड मिल गया, वो लेकर जा रहे हैं। अगर ट्रैवलिंग कर रहे हैं, कैंपिंग के लिए जा रहे हैं तो convenience store पर वो लाजमी रुकते हैं। तो convenience store के हवाले से आप दोस्तों के बहुत सारे सवाल थे, तो ये देखना है आपने कि लोकेशन क्या है, स्कूल वहाँ पर नज़दीक है, ऑफिसेज हैं और आपकी टाइमिंग क्या होगी। कुछ लोग ऑफिस आवर्स के साथ convenience store ओपन करते हैं और बंद करते हैं, लेट्स से बिल्डिंग में है या कहीं स्कूल के नज़दीक है, और कुछ लोग तो उसको ज़्यादा चलाते हैं लाइक टाइमिंग के हवाले से सोलह सोलह घंटे ओपन रखते हैं और कहीं पर तो ट्वेंटी फोर आवर्स भी चलता है। जहाँ पर गैस स्टेशन होते हैं, जहाँ पर लोग अगर फ्यूल भरवाते हैं वो ट्वेंटी फोर आवर्स भी चलते हैं। डिपेंड करता है आप पे कि आपका बिज़नेस कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहा है और उस पर कितनी ट्रैफिक आ रही है, तो इसके अकॉर्डिंगली आप प्लान कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ परमानेंट रेजिडेंसी आपके पास है तो ज़ाहिर है आप यहाँ पर इतने पैसे आपको उस तरह से चाहिए नहीं होंगे, क्योंकि आप यहाँ पर बैंक के ज़रिए लोन भी ले सकते हैं और बिज़नेस इस्टेब्लिश भी कर सकते हैं ताकि आपका बिज़नेस चल सके। तो बेसिकली इस बिज़नेस में इतना ज़्यादा रिस्क नहीं होता क्योंकि चल जाता है। रोज़मर्रा की अशिया जो होती हैं वो इस्तेमाल में लोग लाते हैं। Convenience store के हवाले से आपने कुछ सवालात पूछे और बेसिकली ये इजी बिज़नेस है जो लोग यहाँ पर करते हैं। तो आप अगर ओपन करना चाहते हैं पीआर के हवाले से तो ज़रा आपको टाउन्स की तरफ और रूरल एरियाज़ की तरफ आना होगा। और बेसिकली अगर आप इनकम के लिए करना चाहते हैं, कहीं पर भी ओपन करना चाहते हैं, तो आपका जहाँ दिल आए, जहाँ आपको लोकेशन अच्छी लगे। और बेसिकली लोकेशन के हवाले से भी देख लीजिएगा कि वहाँ पर आ, कौन सी कम्युनिटी, वो बेसिकली हम बात कर चुके हैं। लोकेशन भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है।
और रेवेन्यू उसके अकॉर्डिंगली आपने देखना होता है कि कितना आप जनरेट कर सकते हैं। तो convenience store के हवाले से आज की ये वीडियो थी और इसके अलावा कोई और आपके जहन में सवाल हो या कोई पॉइंट अगर मुझसे मिस हो गया तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। बेसिकली आज तीन चार दिन के बाद ये वीडियो आ रही है क्योंकि मौसम यहाँ पर फिर दोबारा से ठंडा हो गया और मौसम ठीक होते होते और मैं इंतज़ार में था कि मौसम अच्छा होगा तो हम आपसे वीडियो शेयर की जाएगी, लेकिन मौसम अभी तक ऐसा ही है। तो अगर आप यूट्यूब पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पर हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा और इसके अलावा tiktok और instagram पे भी ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then मेरा और आपका अल्लाह मालिक।